स्प्रिंग रोल के लिए यहाँ पे हमने एक कप मैदा लिया है और एक कप अरारोट लिया है। दोनों चीज़ें हमने बराबर ली हैं। अगर अरारोट नहीं है तो इसकी जगह पर कॉर्नफ्लोर भी ले सकते हैं। अब इसमें आधा छोटा चम्मच नमक डाल देंगे। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी करके इसका पतला घोल बना के तैयार कर लेंगे। एकदम से पानी ना डालें, नहीं तो गुठलियाँ जल्दी से ख़त्म नहीं होंगी और गुठलियाँ ख़त्म करने में हमें बहुत ज़्यादा समय लग जाएगा। तो थोड़ा थोड़ा पानी करके इसका हम पतला घोल बना के तैयार कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह का घोल होना चाहिए। घोल हमारा बन के तैयार हो गया। इतना पतला होना चाहिए, इस तरह से गिरना चाहिए। रनिंग कंसिस्टेंसी का होना चाहिए। और ये देखिए चम्मच का जो पिछला हिस्सा इस तरह से दिखना चाहिए, एकदम हल्का सा इसका मैदे का कोड होना चाहिए। इस तरह से हमें घोल बना के तैयार कर लेना है। तो चलते हैं गैस की तरफ़। इधर हमने पैन गर्म होने के लिए रख दिया है। और पैन को हमें ज़्यादा नहीं गर्म करना, बिल्कुल एकदम हल्का सा ही गर्म हमें करना है पैन को। और इस तरह से चारों तरफ़ हिलाते जाएँगे जिससे कि पैन बराबर गर्म रहे, इसकी जो हीट है बराबर होनी चाहिए। तो अब इसमें हम एक साइड में थोड़ा सा हम बैटर डालेंगे और पैन को इस तरह से हिला देंगे चारों तरफ़, जिससे कि बैटर फैल जाए और जो एक्स्ट्रा बैटर है उसको हम निकाल लेंगे बाहर। अब इसको हम चारों तरफ़ पैन को हिलाते हुए इस तरह से हम सीट को पका लेंगे। और इसको पकने में ज़्यादा समय नहीं लगता, बस तीस से चालीस सेकंड लगते हैं पकने में। और उसके बाद बीच में हम थोड़ा सा गैस को तेज़ कर लेंगे, हल्का सा। ये देखिए, सीट हमारी बन के तैयार हो गई है और कितनी जल्दी ये पक के तैयार हो जाती है, ये देखिए, और बहुत ही आसानी से निकल जाता है। और कितना पतला बना कि हमारा हाथ दिख रहा है। इसी तरह सीट हम बना के तैयार कर लेंगे, एक प्लेट लेंगे, उस पर हम मैदे की डस्ट कर लेंगे और उसके ऊपर सीट को डाल देंगे। अब जो दूसरा बनाएँगे तो इसके ऊपर मैदा छिड़क देंगे थोड़ा सा और इसके ऊपर सीट डालते जाएँगे। ऐसे ही सारे सीट हम बना के तैयार कर लेंगे। ऐसे ही दूसरा आपको बना के दिखाते हैं। एक चम्मच हम इसमें बैटर डालेंगे और इसको चारों तरफ़ फैला देंगे और जो बैटर बचा हुआ इसको हम निकाल देंगे। अब पैन को हिलाते हुए उसी तरह से इसको भी हम पका लेंगे, जिससे कि पैन में हीट बराबर लगती रहे और बीच में ज़्यादा लग जाएगी हीट तो जलने का डर रहता है। और उसके बाद हम थोड़ा सा गैस की फ्लेम को हम बढ़ा लेंगे बीच में। और ये देखिए, ये भी सीट हमारी कितनी जल्दी बन के तैयार हो गई है और बहुत ही आसानी से निकल जाती है। देखिए कितना पतला बना ये भी कि हमारा हाथ जो है दिख रहा है। ऐसे ही सारे सीट हम बना के तैयार कर लेंगे। ये देखिए ऊपर हमने मैदा छिड़क दिया था और इसके ऊपर इसी तरह से हम डालते जाएँगे। ऐसे सारे सीट हम बना के तैयार कर लेंगे।
यहाँ पे सारी सीड्स हमने बना के तैयार कर ली है। अब इसको हम गीले कपड़े से ढक करके इसको रख देंगे, जिससे कि ये सूखे नहीं। अब पैन में हम एक बड़ा चम्मच तेल डाल देंगे, तेल को गर्म होने देंगे। अब इसमें हम एक मीडियम साइज़ की कटी हुई प्याज डाल देंगे, इसको हम भून लेंगे। प्याज को हमें ज़्यादा पकाना नहीं, ब्राउन नहीं करना है, बस थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए, बस इतना ही प्याज को हमें भूनना है। अब इसमें हम एक इंच अदरक का टुकड़ा घिस के डाल देंगे, इसको भी इसी में हम भून लेंगे। आप चाहे तो लहसुन भी इसमें डाल सकते हैं और हरी मिर्च भी डाल सकते हैं काट के, हमने नहीं डाला है। अब इसमें हम एक कप कटी हुई गाजर डाल देंगे। सारी सब्जियों को हमने लंबे टुकड़ों में काटा है, इसको हम एक मिनट हम भून लेंगे। सब्ज़ी को हमें पकाना नहीं ज़्यादा। एक मिनट हो चुके हैं, अब शिमला मिर्च डाल देंगे। अब इसको भी मिक्स कर लेंगे, इसको भी एक मिनट हम भून लेंगे। सब्ज़ी को हमें थोड़ा सा सॉफ्ट करना, बस इतना ही हमें सब्ज़ी को भूनना है। अब इसमें हम एक छोटा चम्मच सोया सॉस डाल देंगे और एक छोटा चम्मच विनेगर डाल देंगे और एक छोटा चम्मच टमाटो सॉस डाल देंगे। अब एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और सभी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम नमक डाल देंगे आधा छोटा चम्मच। ध्यान रहे नमक सभी चीज़ों में है तो ध्यान से ही नमक डालें। अब इसमें पचास ग्राम पनीर लिया था छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया, उसको भी डाल देंगे और इसको भी हम मिक्स कर लेंगे। आप पनीर को चाहे स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन पनीर बहुत ही अच्छे लगते हैं खाने में, रोल में। अब इसमें हम बच्चों की मनपसंद मैगी डाल देंगे और मैगी मसाला डाल देंगे। अब इसको हमें मिक्स करना है बस। अब हम किसी चीज़ को हमें पकाना नहीं है, बस मिक्स ही करना है। हम सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे देखिए हमने मिक्स कर लिया है। बस इसे मिक्स ही करना, हमें पकाना नहीं है मैगी को ज़्यादा। अब इसको हम गैस बंद कर देंगे। अब ठंडा होने के लिए रख देंगे साइड में। यहाँ पे दो चम्मच हमने मैदा ले लिया है। अब इसको हम गाढ़ा घोल बना लेंगे थोड़ा थोड़ा पानी करके। ये हमारे स्प्रिंग रोल चिपकाने के काम आएगा।
ये देखिए यहाँ पे गाढ़ा घोल हमने बना के तैयार कर लिया। अब इसको रखते हैं साइड में। ये इस तरह का होना चाहिए एकदम गाढ़ा घोल। अब एक सीट उठाएँगे, उसके ऊपर हम फीलिंग भरेंगे दो चम्मच। अब चारों तरफ़ इसके हम बैटर लगा देंगे। जो हमने गाढ़ा बैटर बनाया था उसको हम इस तरह से ब्रश से या हाथ से लगा देंगे। अब इस तरह से हम सीट को उठाएँगे, आगे तरफ़ ले जाएँगे और इस साइड से इस तरह से उठा के चिपका देंगे अच्छे से उंगलियों से। और इधर का भी हिस्सा हम इस तरह से उठा करके उंगली से दबा देंगे अच्छे से। और इस तरह से आगे की तरफ़ ले जाते हुए हमें इसे फोल्ड करते जाना है, ऐसे। और ध्यान रहे इसको हमें टाइट ही फोल्ड करना है और इस तरह से हम चिपका देंगे। ये देखिए हमारा एक रोल बन के तैयार हो गया, कितना बढ़िया बना। ऐसे ही सारे हम बना के तैयार कर लेंगे। और दूसरा भी आपको दिखाते हैं बना के। हम उठाएँगे, फीलिंग रखेंगे दो चम्मच और चारों तरफ़ इस तरह से हम लगा देंगे। जो घोल हमने बनाया था मैदे का, उसको इस तरह से लगा देंगे चारों तरफ़। अब इस तरह से उठाएँगे ऐसे, सीट को आगे की तरफ़ ले जाएँगे और दबा देंगे और इस तरह से किनारे का हिस्सा उठाएँगे, इस तरह से चिपका देंगे और इधर से भी उठा के इस तरह से हम चिपका देंगे, अच्छे से दबा देंगे जैसे खुले नहीं। और आगे की तरफ़ इसको हमको ले जाते हुए इस तरह से हमें फोल्ड करते जाना है और इसे ध्यान रहे, इसे हमें टाइट ही फोल्ड करना है। ये देखिए, ये भी बन के तैयार हो गया। ऐसे ही सारे हम बना के तैयार कर लेंगे। यहाँ पे सारे स्प्रिंग रोल बन बना के तैयार कर लिए हमने। अब इसको चलते हैं फ्राई करने की तरफ़। यहाँ पे गैस पे हमने कढ़ाई रख दी और तेल भी गर्म हो गया है। तेल को हमें ज़्यादा गर्म नहीं करना, बस हल्का सा ही गर्म करना है। अब इसमें हम एक एक करके रोल डालते जाएँगे। और ध्यान रहे, तेल जो है हमारा बहुत ही हल्का सा गर्म होना चाहिए। अगर हाई फ्लेम पे हमने तेल को गर्म कर दिया, तेल ज़्यादा गर्म हो गया तो जो रोल हमारे इसमें बबल्स आने लगेंगे, तो फिर ये दिखने में भी नहीं अच्छे लगेंगे। तो इसे हमें धीमी ही आँच में पहले इसे हमें फ्राई करना, अभी इसको टच नहीं करेंगे। जब थोड़ा सा नीचे से फ्राई हो जाएगा तब इसको हम पलट देंगे और उसके बाद फ्लेम को थोड़ा सा हम बाद में तेज़ कर लेंगे। ये देखिए, इसको हम पलट लेते हैं, एक तरफ़ पक गया है। और इसे हमें पूरा फ्राई नहीं करना, इसे हमें आधा ही इसे हमें फ्राई करना। इसको दोबारा से हम बाद में फिर फ्राई करेंगे क्योंकि एक बार में इसका अच्छा कलर नहीं आता और ना ही क्रिस्पी बनते हैं। तो ये अभी पूरी तरह से फ्राई नहीं हुआ, इसको हम निकाल लेते हैं प्लेट में और फिर से हम इसमें रोल डाल देंगे।
और इसको भी उसी तरह से हम फ्राई कर लेंगे। और फ्लेम को हमें धीमा ही रखना है। इसको भी इसी तरह से पलट के हम फ्राई कर लेंगे, हाफ़ फ्राई कर लेंगे। और ये हो चुके हैं, इनको हम निकाल लेते हैं। ऐसे ही सारे हम रोल बना के तैयार कर लेंगे। तीन से चार मिनट हो चुके हैं, हम इनको दोबारा से फ्राई कर लेते हैं। अब हमें इसे हाई फ्लेम पर फ्राई करना है और तेल को अच्छा गर्म कर लेंगे। अब इसमें जितने भी आ जाएँगे उतने हम डाल के फ्राई कर सकते हैं। अब कोई डर नहीं टूटने का इसमें तो हम हाई फ्लेम पर इसको अच्छा कलर आने तक हम फ्राई कर लेंगे। और एक बार में फ्राई करने से कलर नहीं अच्छा आता और ना ही ज़्यादा क्रिस्पी होते हैं। जो बाहर से हम रोल बन, ला के खाते हैं, वो लोग पहले से फ्राई करके रख लेते हैं आधा और उसके बाद जब कोई जाता है तो दोबारा से फ्राई करके देते हैं। इसीलिए उनके जो होते हैं वेज रोल, स्प्रिंग रोल तो ज़्यादा क्रिस्पी होते हैं और खाने में बहुत अच्छे लगते हैं। तो जब भी बनाइए तो इसे दोबारा से फ्राई करके बनाइएगा तो ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। ये भी हो चुके हैं। देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है। अब इसको भी हम निकाल लेते हैं बाहर। देखिए कितना अच्छा कलर आया, अब इसको भी हम निकाल लेंगे। ऐसे ही सारे रोल हम फ्राई कर लेंगे। ये देखिए सारे रोल हमने बना के तैयार कर लिए और ये फ्राई भी हो चुके, कितने बढ़िया दिख रहे हैं देखने में और बहुत ही क्रिस्पी बने हैं ये। तो ऐसे ही आप भी बनाइए डबल फ्राई करके। एक बार में ये क्रिस्पी नहीं बनते हैं तो एक बार हाफ़ फ्राई करके रख लीजिए, दोबारा से फ्राई कर लीजिए। इसको हम निकाल लेते हैं प्लेट में। स्प्रिंग रोल बन के तैयार हो गए और ये बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही अच्छे बने और ख़ास तौर से तो बच्चों को तो बहुत ही पसंद आते हैं। तो आप भी बनाइएगा, बच्चों को खिलाइएगा, खुद भी खाइएगा। तो आज की हमारी ये वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करिएगा। अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, जिससे कि आने वाली हर वीडियो आप तक पहुँच सके। तो मिलते हैं अगली एक और नई वीडियो में।